हाई गाई वेल्कम बैक टो माई चैनल कैसे हैं आप सब और आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही अलग सा वीडियो जो है आसानी से विजिबल हो वाइट बेस पेंट करने के बाद मीनियन्स आक्चली में होते हैं येलो और ब्लू कलर के तो मैं यहाँ पर हाफ जो स्टोन है इसे येलो पेंट कर रही हूँ और हाफ स्टोन को मैं ब्लू पेंट करूंगी मैं दो मीनियन्स पना रही हूँ यहाँ पर इसलिए दो स्टोन्स को मैं सीमिलरली यालो और ब्लू कलर से पेंट करूंगी, यहाँ पे जो आपको कॉर्नर से इनको भी अच्छे से पेंट करना है, ताकि जो साइट से अगर आप कोई देखे तो ऐसा ना लगे कि यह अच्छा नहीं लग रहा है, सो इसे बहुत अच्छे इसे दोनों ही स्टोन को हमें हाफ यलो और हाफ ब्लू पेंट करना है, जैसा कि मैं यहाँ पे कर रही हूँ, और आप अपनी क्रियेटिविटी का यूज़ करके इसे बहुत ही ब्यूटिफूल सा शेप दे सकते हैं, जहां से मैं यहाँ पे एक मीनियन बना रही हूँ, आप वैसे ही कुछ भी बना सकते है जैसे आप बल बगल में देख पा रहा है, एक बलग रखा है, तो आप कुछ भी बना सकते हैं से, ऐजाते हैं सबंधिमियन अज़ने मेरे और तो और यहाँ पी हो चुका है, हाफ ब्लू पेंट कर रहे हूँ, और पूरा पेंट होने बाद य इसे थोड़ी देर के लिए ड्राय होने के छोड़ देंगे क्योंकि इसके उपर हम अगर ओवरलाप करते हैं तो हो सकता है हमारी पेंटिंग जो नेक्स्ट पेंट लगाने वाले हैं वो बिगड़ जाए तो इससे हाफ एन आर वन आवर के लिए हम इसे ऐसे ही छोड़ देंग सो आप मैं जो स्टेप्स कर रही हूँ आप वनी सारे स्टेप्स को फॉलो कीजेगा और आपकी ब्यूटिफुल सी पेंटिंग बन जाएगी ब्लू कलर जो है यह काइंड आफ जीन्स है मीनियन्स का तो हम यहाँ पर एक पॉकेट डिजाइन कर रहे हैं पॉकेट का शेप द दूँगी जिससे की यह काफी अच्छा लगेगा देखने में सो आप भी सेम स्टेप्स को फॉलो कीजिए और बहुत ही ब्यूटिफुल सा स्टों पेंटिंग बन के आपके साथ रैडी हो जाएगा सो आप देख पार है मैं यहाँ पे जीन्स का पैटरन दे रही हूँ हाला बस आपको भी सेम स्टेप्स को रिपीट करना है मैं ब्लैक पेंट से कर रही हूँ ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो और बहुत ही ब्यूटिफुल दिखें यह एक आउटलाइन है आइस के लिए आउटलाइन बना दिया है मैंने सेम मैं दूसरे के लिए भी पॉकेट्स पना आरी हूँ चीन्स का शेप दे रही हूँ एंड मैं सेम इसके लिए भी आइस का पैटन ड्रॉ कर लूँगी आपको भी सेम इस इसी तरीके से करना है अगर आप प्रिसाइस नहीं हो ब्रश के थ्रू तो पहले आप पैंसिल से करके उसके बाद प्रश उसके ऊपर चला सकते ह है बट मेक शूर कि वह पैंशल का जो भी आप पैंसल से मार्क करेंगे वा बात में दिखें नहीं तो फिर ऐसे ही आप अब में इसकी आइस को फिल कर रही हूं जैसा कि आप देख पा रहे हैं आईस फिल होरी है वाइट लर से आइस फिल करूंगी और उसके बाद से फिर से मैं इसमें ब्लाक कलर इंसर्ट करूंगी ताकि वो आईज का प्रॉपर शेव दे पाएं सो मैं यहाँ पर कर रही हूं और भी अगर आपको मेरे दूसरे वीडियो देखने हैं स्टोन पेंटिंग के ऊपर तो आप ज़रूर से मेंशन कीजिएगा कमेंट बॉक्स में मुझे भी अच्छा लगेगा क्योंकि यह बहुत अलग तरह का वीडियो में अपलोड कर रही हूं अपने चानल पे तो मुझे भी अच्छा लगेगा कि आपको पसंद आया है मेरा स्टोन पेंटिंग करना तो बस मैं और भी अच्छे ची वीडियो पनाओँगे और भी अच्छे से पेंटिंग बनाओँगे और आपके साथ शेयर करोंगे जैसा कि यह देख पा रहे हैं आप मैं इसके glasses बना रही हूँ Minions के जो कि बहुत ही cute लगते हैं और Minions के hairs बना रही हूँ दोने ही stone painting पे हमें same almost करना है एक पे मैंने glasses बना दिये दूसरे पे भी बना रही हूँ इनकी eyes को feel कर रही हूँ मैंने कहा था थोड़ी देख छोड़ दीजेगा तो और अच्छे से यह white paint भी सूख जाएगा और अच्छे से यह eyeballs बन जाएंगे So मैं hairs बना रही हूँ अभी So यह बन गया हमारे hairs अब मैं इसको छोटी मूटी सी smile दोंगी And that's it हमारा यह cute cute सा मीनियन बनके ready है आप देख पा रहे है कि एक normal simple से stone को हमने कितने beautifully अपनी creativity का use करके किता प्यारा stone बना दिया है So यह अब मैं इसके mouth को outline देने वाली हूँ So यह देखिए और किता प्यारा मीनियन बनके ready है आप इसको as a decor piece use कर सकते है या फिर किसी चोटे से जगह पे आप इसको जहां पे colors add करना है वहां पे आप इसको रख सकते हैं तो यह बहुत ही beautiful लगता है या फिर आप अपने garden में बालकनी में इसे रख सकते हैं जो की बहुत ही सुनर लुप देता है आपके garden बालकनी को और भी अगर इन में से कोई और वीडियो आप देखना चाते हैं तो please mention किजिएगा comment box में I will love to do that for you Thank you for watching guys Bye, take care